हेलो एवरीवन, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पेपर थर्ड Explanation पोर्शन को कवर करेंगे। पेपर थर्ड में टोटल चार चैप्टर है। चारों चैप्टर से आपके एग्जामिनेशन में एक एक करके Explanation का सवाल पूछा जाएगा। एक सवाल रहेगा आठ मार्क्स का और आपके एग्जाम में टोटल चार सवाल आएंगे तो बत्तीस मार्क्स का Explanation का सवाल आएगा। और Explanation के लिए मैं ढेरों वीडियोस बना चुका हूं, इसीलिए बार-बार सेम चीज़ को रिपीट करना नहीं चाहता। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Explanation वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप उसको देख लेना, सारा कंसेप्ट वहीं से आपका क्लियर हो जाएगा। फिर भी लास्ट वीडियो बना रहा हूं, परसों आपका पेपर है, जो कुछ जेन्युइन बातें हैं वो आपके बीच डिस्कस कर लेता हूं, आप इसको बढ़िया से ज़रूर सुनिएगा। आपको अब केवल तीन चीज़ के ऊपर काम करना है। पहला कीवर्ड्स, दूसरा Previous Year Question Paper और तीसरा आंसर राइटिंग का फॉर्मेट। आपको Previous Year Question Paper हर हाल में करना है। मैं जो आपको Previous Year Question Paper का कलेक्शन दिया हूँ उसमें 2016 से लेकर के 2023 तक का क्वेश्चन पेपर है, तो इन सभी सालों का क्वेश्चन पेपर आप बढ़िया से कर लेना। क्वेश्चन को रटना नहीं है, केवल ये देखना है कि क्वेश्चन किस प्रकार से आ रहा है और कौन क्वेश्चन किस चैप्टर से है, केवल आपको यही करना है। आपको इतना कर लेना है कि अगर इस Previous Year Question Paper से सवाल आए एग्जाम में तो मैं तुरंत पहचान जाऊं कि ये क्वेश्चन इस चैप्टर से है। और आपको रटना नहीं है, स्टार्टिंग का पहला लाइन या फिर कुछ कीवर्ड्स वहाँ से नोट कर लेना है और उसी के माध्यम से क्वेश्चन को पहचानना है। तो सबसे पहला काम आपका यही होगा। मैं सारा वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दे रहा हूँ, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दूंगा, आप उन सभी वीडियोस को देख लेना। 2016 से लेकर के 23 तक का जो क्वेश्चन पेपर पूछा गया एग्जाम में, उनका मैं एक, अ, रिव्यू किया हूँ, एनालिसिस किया हूँ, उस वीडियो को देखिएगा, वहाँ पे मैं बताया हूँ कि कौन क्वेश्चन किस चैप्टर से है। तो केवल आपको ये काम यहाँ से करना है कि चैप्टर से जो सवाल उठाया गया है वो किस चैप्टर से है, तो ये काम करोगे प्रीवियस ईयर से। और मान के चलो चार सवाल आपके पेपर में आएगा, तीन सवाल डिक्टो यहीं से मिल जाएगा, क्योंकि LNMU में 99% क्वेश्चन रिपीट करते हैं हर दो साल तीन साल के बाद। तो Previous Year Question Paper करोगे। अगर आप Previous Year Question Paper कर लोगे तो मान के चलो 80% आपका कीवर्ड्स कवर हो जाएगा। मैं जो कीवर्ड्स बनाया हूँ वो Previous Year Question Paper से ही बना, बयान, बनाया हूँ। 20% जो कीवर्ड्स होंगे वो कुछ नए होंगे जो हर साल नए नए आते हैं, लेकिन कभी-कभी वो मैच नहीं करता, तो वो भी मैं कवर किया हूँ। तो 80% कीवर्ड्स तो आपका यहीं से कवर हो जाएगा। जो 20% रहेगा नया वाला कीवर्ड्स वो आपको इस कीवर्ड से कवर हो जाएगा। तो कीवर्ड्स का भी वीडियो बनाया हूँ और पीडीएफ भी मैं आपको शेयर किया होऊंगा, तो उसको कर लीजिएगा। तीसरा काम आपको करना है कि Explanation वाले क्वेश्चन का आंसर किस प्रकार से स्टार्ट करना है, क्योंकि आपको काम तो चलाना है समरी से ही, लेकिन स्टार्टिंग में तो कुछ बेहतर लिखना है ना।
तो उसके लिए भी वीडियो बनाया हूँ कि किस प्रकार से Explanation वाले क्वेश्चन का आप लोग स्टार्टिंग करोगे, तो वो कर लेना है। केवल यही तीन चीज़ के ऊपर काम करना है, बाद बाकी कुछ भी नहीं करना है। कीवर्ड्स प्रीवियस ईयर कर लोगे, क्वेश्चन मैच कर जाएगा, और जब क्वेश्चन मैच कर जाएगा फिर आंसर किस प्रकार से लिखते हो वो लिखोगे, जैसे कि the present lines have been taken from the famous play Twelfth Night written by Shakespeare who is known as a great poet dramatist, इस प्रकार से लिखोगे और स्पेसिफिक चैप्टर का समरी ऐड कर दोगे। तो इसके अलावा कुछ खास नहीं करना है। बाद बाकी ढेरों वीडियोस मैं बनाया हूँ हर एक कंसेप्ट के ऊपर सेपरेट, आप उन सभी वीडियोस को वन बाय वन देख लीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक शेयर कर रहा हूँ। और हाँ, समरी को बढ़िया से ज़रूर कर लीजिएगा। नोट्स आपके पास हो तो उससे कर लीजिएगा, अगर आपके पास नोट्स नहीं हो तो हमें व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, मैं आपको दोनों ऑनर्स पेपर का सिंपल लैंग्वेज में हैंड रिटन नोट्स अवेलेबल करा दूंगा, क्वेश्चन बैंक भी अवेलेबल करा दूंगा, सारा कंटेंट अवेलेबल करा दूंगा। तो इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स हमें व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा। Thank you so much everyone.